Hello, good morning all of you. सभी प्यारे साथियों को मेरा प्यार भरा नमस्कार। मैं Vivek Kumar UV competitions YouTube channel में आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, रोजाना की तरह मैं लेकर हाजिर हूं Daily Current Affairs GK। आज 11 मार्च 2020 के Current Affairs की हम बात करते हैं। साथियों, Daily Current Affairs के लिए यदि आपने हमारा चैनल UV Competitions Subscribe नहीं किया है तो UV Competition चैनल को Subscribe करें और साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें, जिससे आपको हमारे द्वारा दिए गए अपडेट्स के नोटिफिकेशन मिलते रहें। इसके साथ ही साथ यदि आप राजस्थान जीके और मैकेनिकल इंजीनियरिंग पढ़ना चाहते हैं तो उसके लिए अनअकैडमी ऐप पर मुझे फॉलो करें। अनअकैडमी ऐप पर फॉलो करने का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। साथियों, शुरू करते हैं आज का Current Affairs GK। उससे पहले यदि आपने हमारा चैनल Subscribe नहीं किया है तो हमारे YouTube चैनल UV Competitions को Subscribe करें, जिससे आपको हमारे द्वारा दिए गए एमसीक्यू क्वेश्चंस और उनके important updates के नोटिफिकेशन मिलते रहें। आइए साथियों, शुरू करते हैं क्वेश्चन संख्या फर्स्ट, आज का महत्वपूर्ण Current Affairs GK। कौन सा राज्य पोषण अभियान के प्रतिभागियों की सूची में शीर्ष पर है? यानी कि भारत देश में ऐसा कौन सा राज्य है जो पोषण अभियान के तहत प्रतिभागियों की सूची में प्रथम स्थान पर है, पहले स्थान पर है? Option A Rajasthan, option B Bihar, option C Tamil Nadu, option D Kerala. और इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी तमिलनाडु, यानी कि तमिलनाडु राज्य प्रतिभागियों की सूची में प्रथम स्थान पर है। पोषण अभियान के बारे में बात की जाए तो पोषण अभियान एक सरकारी मिशन है जो गरीब क्षेत्रों में बच्चों, महिलाओं और गर्भवती महिलाओं, यानी कि जिनको कि बच्चा पैदा होने वाला है उन महिलाओं के पोषण को सुनिश्चित करने के लिए बनाया गया है। और यह जो पोषण अभियान कार्यक्रम है इसमें 14 केंद्रीय विभाग और सभी राज्य सरकारें शामिल हैं, यानी कि 29 राज्यों की सरकारें और 14 केंद्रीय विभाग शामिल हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या 2, बॉलीवुड की किस अभिनेत्री को iconic women of the year ceremony में National sensation of the year के पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? Option A Katrina Kaif, option B Divya Khosla, option C Kriti Menon, sorry Kriti Sanon और ऑप्शन डी तापसी पन्नू। और इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी दिव्या खोसला को National sensation of the year award से सम्मानित किया गया है iconic women of the year ceremony में 2019 के लिए।
सो दिव्या खोसला जो है उसको वर्ष 2019 में टी सीरीज के म्यूजिक एल्बम याद पिया की आने लगी टू का, यानी कि याद पिया के आने लगी सेकंड पार्ट में दिखाई दी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या थर्ड, राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने किस क्षेत्र में उपलब्धियों के लिए 103 वर्षीय मानकौर को अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के अवसर पर नारी शक्ति पुरस्कार से सम्मानित किया है? ऑप्शन ए शिक्षा, ऑप्शन बी विज्ञान, ऑप्शन सी समाज सेवा और ऑप्शन डी एथलेटिक्स। दोस्तों, अभी हाल ही में 8 मार्च को विश्व अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस मनाया जाता है और इस अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस पर नारियों को सम्मानित किया जाता है और नारी शक्ति पुरस्कार प्रदान किए जाते हैं। उसी कैटेगरी में 103 वर्षीय मानकौर को अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के अवसर पर राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने नारी शक्ति पुरस्कार प्रदान किया और यह एथलेटिक्स से संबंधित थी। इन्होंने एथलेटिक्स में उपलब्धियां हासिल की थी। तो ऑप्शन डी राइट आंसर है एथलेटिक्स। साथियों, जो मानकौर है उन्होंने 100 वर्षीय कैटेगरी में कई रिकॉर्ड बनाए हैं और साथ ही साथ इन्होंने मास्टर्स एथलेटिक्स चैंपियनशिप में गोल्ड मेडल भी जीते। नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या फोर, विश्व भर में 10 मार्च को कौन सा दिवस मनाया जाता है? ऑप्शन ए मारियो दिवस, ऑप्शन बी डोरेमोन दिवस, ऑप्शन सी पबजी दिवस और ऑप्शन डी विज्ञान दिवस। साथियों, मारियो, डोरेमोन, पबजी ये सारे गेम्स हैं जो कि इंटरनेशनल गेम्स हैं और इनमें से 10 मार्च को मारियो दिवस मनाया जाता है। तो option A is right answer Mario दिवस। साथियों, मारियो एक फिक्शन कैरेक्टर है, यानी कि काल्पनिक चरित्र है जिसे निंटेंडो ने बनाया है। नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या फाइव, किस महिला को 4000 से अधिक शौचालय अपने हाथों से बनाने के लिए नारी शक्ति पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? Option A Sheila Devi, option B Janaki Devi, option C Kalavati Devi, option D Rambati Devi. तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी कलावती देवी। कलावती देवी ने 4000 से अधिक शौचालय अपने हाथों से बनाए हैं और इन्हें अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के अवसर पर राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने नारी शक्ति पुरस्कार से सम्मानित किया है और इनका कानपुर जो शहर है उसको शौच से मुक्त बनाने में अहम योगदान रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या सिक्स, किस राज्य की सरकार ने पिछली सरकार द्वारा शुरू की गई शादी भाग्य योजना को बंद कर दिया है? Option A Rajasthan, option B Jharkhand, option C Maharashtra और ऑप्शन डी कर्नाटक। और इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी झारखंड।
और इस योजना के तहत जो ये योजना थी शादी भाग्य योजना, ये मुस्लिम परिवारों के लिए थी, यानी कि मुस्लिम दुल्हनों को आधार कार्ड और बीपीएल कार्ड जमा कराने पर शादी के खर्च के लिए पचास हज़ार रुपये दिए जाते थे। यानी कि पचास हज़ार रुपये की सहायता दी जाती थी मुस्लिम लड़कियों को जिनकी शादी होनी थी, अगर उनके पास आधार कार्ड और बीपीएल कार्ड है तो। नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन संख्या सात, किस देश के राष्ट्रपति के रूप में अशरफ गनी ने शपथ ग्रहण की है? Option A Pakistan, option B Bangladesh, option C Afghanistan और ऑप्शन डी इराक। तो अशरफ अली जिन्हें कि दूसरी बार राष्ट्रपति के रूप में शपथ ली है, उन्होंने अफगानिस्तान के राष्ट्रपति के रूप में शपथ ली है। तो option C is right answer, Afghanistan. तो मेरे प्यारे साथियों, ये था आज का Current Affairs GK जो कि आपके लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है। और कल के लिए हमें खेद है क्योंकि कल लास्ट डे धुलंडी थी तो हम बिजी थे, इस वजह से हम अपना Current Affairs अपडेट नहीं कर पाए। सो प्लीज़ सॉरी, और please like comment share and subscribe UV competition channel, और साथ ही साथ हमारे अकेडमी इंस्टाग्राम और फेसबुक पर भी फॉलो करना ना भूलें। Thank you so much, धन्यवाद और आपका दिन शुभ हो।